हेलो फ्रेयन कैसे हो आप वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें आज के वीडियो में हम नन टू हॉलिगूड फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खान की जवान बॉक्टाफिक पर तहलता मचा रही है साथ सितंबर को रिलिज हुई एटली की या मल्टिस्टार फिलिम रोज नहीं रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफलता के बीच हॉलिवूड की हॉरर फिलिम दर नन टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान के बीच आज सितंबर को रिलिज हुई इस फिलिम ने 11 दिन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में भले ही इस फिल्म को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में या फिल्म धमाल मचा रही है इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है The Nun तूट साल 2018 में रिलिज हुई The Nun का सिक्वल है 40 मिलियन डॉलर से भी कम बजट में बनी इस फिल्म ने 150 मिलियन डॉलर यानी 1250 करोड रुपे का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी ज़ादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 770 करोड पचास लाक की कमाई की है जवान ने जहां 300 मिलियन डॉलर तक ही कमाई कर सकी है दर नन की कहानी के बारे में बात करें तो दर नन टू की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिल्म 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हक्त्या की कहानी पर बैस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताइसा फार्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें आज के वीडियो में हम नन्टू हॉलिगूड फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खान की जवान बॉक्टाफिक पर ताहलता मचा रही है 7 सितंबर को रिलिज हुई एटली की या मल्टिस्टार फिलिम रोग नहीं रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफल्टा के बीच हॉलिवुड की हॉरर फिलिम दर नन्टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान के बीच 8 सितंबर को रिलिज हुई इस फिलिम ने 11 दिन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में भले ही इस फिल्म को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में यह फिल्म धमाल मचा रही है इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है दर नन टूट साल 2018 में रिलिज हुई दर नन का सिक्वल है 40 मिलियन डॉलर से भी कम बजट में बनी इस फिल्म ने 150 मिलियन डॉलर यानी 1250 करोड रुपे का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी ज़ादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 770 करोड पचास लाक की कमाई की है जवान ने जहां 300 मिलियन डॉलर तक ही कमाई कर सकी है दर नर्न की कहानी के बारे में बात करे तो दर नर्न 2 की स्टोरी लाइन की बात करे तो फिल्म 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बेस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताइसा फार्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें आज के वीडियो में हम नन्टू हॉलिगूड फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खान की जवान बॉक्टाफिक पर ताहलता मचा रही है 7 सितंबर को रिलिज हुई एचली की या मल्टिस्टार फिलिम रोग नहीं रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफल्टा के बीच हॉलिवुड की हॉरर फिलिम दर नन्टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान के बीच आज सितंबर को रिलिज हुई इस फिलिम ने 11 दिन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में भले ही इस फिल्म को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में या फिल्म धमाल मचा रही है इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है दर नन तूट साल 2018 में रिलिज हुई दर नन का सिक्वल है 40 मिलियन डॉलर से भी कम बजट में बनी इस फिल्म ने 150 मिलियन डॉलर यानी 1250 करोड रुपे का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी ज़्यादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 770 करोड पचास लाग की कमाई की है जवान ने जहां 300 मिलियन डॉलर तक ही कमाई कर सकी है दर नन की कहानी के बारे में बात करें तो दर नन 2 की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिल्म 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बैस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताइसा फार्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल का सब्सक्राइब ज़रूर करें आज के वीडियो में हम नन्टू हॉलिगूड फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खान की जवान बॉक्टाफिक पर तालका मचा रही है 7 सितंबर को रिलिज हुई एटली की या मल्तिस्टार फिलिम रोग नहीं रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफलता के बीच हॉलिवूड की हॉरर फिलिम दर नन्टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान के बीच आज सितंबर को रिलिज हुई इस फिलिम ने 11 दिन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में बहले ही इस फिल्म को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में यह फिल्म धमाल मचा रही है इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है The Nun तूट साल 2018 में रिलिज हुई The Nun का सिक्वल है 40 मिलियन डालर से भी कम बजट में बनी इस फिल्म ने 150 मिलियन डालर यानी 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी ज़्यादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 797 करोड 50 लाग की कमाई की है जवान ने जहां 300 मिलियन डालर तक ही कमाई कर सकी है दर नन की कहानी के बारे में बात करें तो दर नन 2 की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिल्म 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहाने पर बेस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताइसा फार्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें आज के वीडियो में हम नन्टू हॉलिगूड फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खान की जवान बॉक्ट अफिस पर ताहलता मचा रही है 7 सितंबर को रिलिज हुई एटली की या मल्तिस्टार फिलिम रोग ने रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफलता के बीच हॉलिवूड की हॉरर फिलिम दर नन्टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान के बीच आज सितंबर को रिलिज हुई इस फिलिम ने 11 दिन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में बहले ही इस फिल्म को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में यह फिल्म धमाल मचा रही है इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है The Nun तूट साल 2018 में रिलिज हुई The Nun का सिक्वल है 40 मिलियन डालर से भी कम बज़ट में बनी इस फिल्म ने 150 मिलियन डालर यानी 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी ज़्यादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 797 करोड 50 लाकी कमाई की है जवान ने जहां 300 मिलियन डालर तक ही कमाई कर सकी है दर नन की कहानी के बारे में बात करें तो दर नन टू की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिल्म 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बेस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताइसा फार्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल का सब्सक्राइब जरूर करें आज के वीडियो में हम नन टू हॉलिगूट फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खन की जवान बॉक्ट फिक पर ताहलता मचा रही है साथ सितंबर को रिलिज हुई एकली की या मल्टिस्टार फिलिम रोग नए रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफलता के बीच हॉलिवूट की हॉरर फिलिम दर नन टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान के बीच आज सितंबर को रिलिज हुई इस फिलिम ने 11 दिन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में बहले ही इस फिल्म को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में यह फिल्म धमाल मचा रही है इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है The Nun तूट साल 2018 में रिलिज हुई The Nun का सिक्वल है 40 मिलियन डालर से भी कम बज़ट में बनी इस फिल्म ने 150 मिलियन डालर यानी 1250 करोड रुपे का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी ज़्यादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 797 करोड 50 लाक की कमाई की है जवान ने जहा 300 मिलियन डालर तक ही कमाई कर सकी है दर नन की कहानी के बारे में बात करें तो दर नन टू की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिल्म 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बेस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताइसा फॉर्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें आज के वीडियो में हम नन टू हॉलिगूट फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खान की जवान बॉक्ट फिलिम पर तहलता मचा रही है साथ सितंबर को रिलिज हुई एकली की या मल्टिस्टार फिलिम रोग नहीं रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफलता के बीच हॉलिवूट की हॉरर फिलिम दर नन टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान के बीच आज सितंबर को रिलिज हुई इस फिलिम ने 11 दिन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में भले ही इस फिल्म को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में यह फिल्म धमाल मचा रही है इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है The Nun तूट साल 2018 में रिलिज हुई The Nun का सिक्वल है 40 मिलियन डालर से भी कम बजट में बनी इस फिल्म ने 150 मिलियन डालर यानी 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी ज़्यादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 770 करोड 50 लाकी कमाई की है जवान ने जहां 300 मिलियन डालर तक ही कमाई कर सकी है दर नन की कहानी के बारे में बात करें तो दर नन टू की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिल्म 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बैस है जिसकी सिष्टर आईरीन टाइसा फार्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें आज के वीडियो में हम नन टू हालिगूड फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खान की जवान बॉक्टाफिक पर ताहल का मचा रही है 7 सितंबर को रिलिज हुई एकली की या मल्टिस्टार फिलिम रोज नहीं रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफल्ता के बीज हॉलिगूड की होरर फिलिम दर नन टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान के बीज आज सीतंबर को रिलिज हुई इस फिलिम ने 11 दिन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में बहले ही इस फिल्म को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में या फिल्म धमाल मचा रही है इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है दर नन टूट साल 2018 में रिलिज हुई दर नन का सिक्वल है 40 मिलियन डॉलर से भी कम बजट में बनी इस फिल्म ने 150 मिलियन डॉलर यानी 1250 करोड रुपे का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी जादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 797 करोड पचास लाग की कमाई की है जवान ने जहां 300 मिलियन डॉलर तक ही कमाई कर सकी है दर नन की कहानी के बारे में बात करे तो दर नन टू की स्टोरी लाइन की बात करे तो फिल्म 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बेस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताइसा फार्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल का सब्सक्राइब जरूर करे आज के वीडियो में हम नन्टू हालिगूड फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खान की जवान बॉक्ट अफिक पर ताहल का मचा रही है 7 सितंबर को रिलिज हुई एटली की या मल्तिस्टार फिलिम रोग नहीं रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफल्टा के बीच हॉलिवूड की होरर फिलिम धर नन्टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान के बीच आज सितंबर को रिलिज हुई इस फिलिम ने 11 दिन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में बहले ही इस फिलम को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में यह फिलम धमाल मचा रही है इस फिलम ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है दर नन तूट साल 2018 में रिलिस हुई दर नन का सिक्वल है 40 मिलियन डॉलर से भी कम बज़ट में बनी इस फिलिम ने 150 मिलियन डॉलर यानी 1250 करोड रुपे का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी ज़ादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 770 करोड पचास लाकी कमाई की है दुन ने 300 मिलन डॉलर तक ही कमाई कर सकी है The Nun की कहानी के बारे में बात करें तो The Nun 2 की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिलिम 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बेस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताइसा फार्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें आज के वीडियो में हम नन्टू हॉलिगूड फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खान की जवान बॉक्टाफिक पर ताहलता मचा रही है 7 सितंबर को रिलीज हुई एटली की या मल्तिस्कार फिलिम रोग नहीं रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफलता के बीच हॉलिवूड की हरर क्लिम दर नन्टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान के बीच आज सितंबर को रिलीज हुई इस फिलिम ने 11 दिन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में भले ही इस फिल्म को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में यह फिल्म धमाल मचा रही है इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है The Nun तूट साल 2018 में रिलिज हुई The Nun का सिक्वल है 40 मिलियन डालर से भी कम बजट में बनी इस फिल्म ने 150 मिलियन डालर यानी 1250 करोड रुपे का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी ज़्यादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 770 करोड 50 लाग की कमाई की है जवान ने जहा 300 मिलियन डालर तक ही कमाई कर सकी है दर नन की कहानी के बारे में बात करें तो दर नन 2 की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिल्म 1956 में फांस में एक पुझारी की हिंसक हक्त्या की कहानी पर बैस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताईसा फार्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें आज के वीडियो में हम नन टू हॉलिगूड फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खन की जवान बॉक्टाफिक पर ताहल का मचा रही है साथ सितंबर को रिलिज हुई एकली की या मल्टिस्कार फिलिम रोग नहीं रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफलता के बीच हॉलिवूड की हॉरर फिलिम दर नन टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान के बीच आज सितंबर को रिलिज हुई इस फिलिम ने 11 दिन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में बले ही इस फिल्म को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में या फिल्म धमाल मचा रही है इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है The Nun तूट साल 2018 में रिलिज हुई The Nun का सिक्वल है 40 मिलियन डॉलर से भी कम बजट में बनी इस फिल्म ने 150 मिलियन डॉलर यानी 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी ज़ादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 770 करोड 50 लाग की कमाई की है जवान ने जहां 300 मिलियन डॉलर तक ही कमाई कर सकी है The Nun की कहानी के बारे में बात करें तो The Nun 2 की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिल्म 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बेस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताइसा फार्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल का सब्सक्राइब ज़रूर करें आज के वीडियो में हम नन्टू हॉलिगूड फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खान की जवान बॉक्टाफिक पर तालका मचा रही है 7 सितंबर को रिलिज हुई एटली की या मल्तिस्टार फिलिम रोग नहीं रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफलता के बीच हॉलिवूड की हॉरर फिलिम दर नन्टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान के बीच आज सितंबर को रिलिज हुई इस फिलिम ने 11 दिन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में बहले ही इस फिल्म को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में यह फिल्म धमाल मचा रही है इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है The Nun तूट साल 2018 में रिलिज हुई The Nun का सिक्वल है 40 मिलियन डालर से भी कम बज़ट में बनी इस फिल्म ने 150 मिलियन डालर यानी 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी ज़्यादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 797 करोड 50 लाग की कमाई की है जवान ने जहां 300 मिलियन डालर तक ही कमाई कर सकी है दर नन की कहानी के बारे में बात करें तो दर नन टू की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिल्म 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बैस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताइसा फार्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें आज के वीडियो में हम नन टू हॉलिगूड फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खान की जवान बॉक्ट अफिस पर ताहलता मचा रही है साथ सितंबर को रिलिज हुई एटली की या मल्टिस्टार फिलिम रोग नहीं रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफलता के बीच हॉलिवूड की हॉरर फिलिम दर नन टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान के बीच आज सितंबर को रिलिज हुई इस फिलिम ने 11 दिन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में बले ही इस फिल्म को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में यह फिल्म धमाल मचा रही है इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है The Nun तूट साल 2018 में रिलिज हुई The Nun का सिक्वल है 40 मिलियन डालर से भी कम बजट में बनी इस फिल्म ने 150 मिलियन डालर यानी 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी ज़्यादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 770 करोड पचास लाक की कमाई की है जवान ने जहां 300 मिलियन डालर तक ही कमाई कर सकी है दर नन की कहानी के बारे में बात करें तो दर नन टू की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिल्म 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बैस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताइसा फार्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें आज के वीडियो में हम नन टू हालिगूड फिल्म के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खान की जवान बॉक्टाफिक पर ताहलता मचा रही है साथ सितंबर को रिलिज हुई एकली की या मल्टिस्टार फिल्म रोज नहीं रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफलता के बीच हौलिवूड की हॉरर फिल्म दर नन टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान के बीच आज सितंबर को रिलिज हुई इस फिल्म ने 11 दिन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में भले ही इस फिल्म को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में यह फिल्म धमाल मचा रही है इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है The Nun तूट साल 2018 में रिलिज हुई The Nun का सिक्वल है 40 मिलियन डॉलर से भी कम बजट में बनी इस फिल्म ने 150 मिलियन डॉलर यानी 1250 करोड रुपे का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी ज़्यादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 770 करोड 50 लाग की कमाई की है जवान ने जहां 300 मिलियन डॉलर तक ही कमाई कर सकी है The Nun की कहानी के बारे में बात करें तो The Nun 2 की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिल्म 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बैस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताइसा फार्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल का सब्सक्राइब ज़रूर करें आज के वीडियो में हम नन टू हॉलिगूड फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खान की जवान बॉक्ट अफिक पर ताहलता मचा रही है 7 सितंबर को रिलिज हुई एटली की या मल्तिस्टार फिलिम रोग नहीं रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफलता के बीच हॉलिवुड की हॉरर फिलिम दर नन टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान के बीच आज सितंबर को रिलिज हुई इस फिलिम ने 11 दिन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में बहले ही इस फिल्म को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में यह फिल्म धमाल मचा रही है इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है दर नन टूट साल 2018 में रिलिज हुई दर नन का सिक्वल है 40 मिलियन डालर से भी कम बजट में बनी इस फिल्म ने 150 मिलियन डालर यानी 1250 करोड रुपे का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्डवाइस बिजनेस से भी ज़्यादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 797 करोड 50 लाग की कमाई की है जवान ने जहां 300 मिलियन डालर तक ही कमाई कर सकी है दर नन की कहानी के बारे में बात करें तो दर नन टू की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिल्म 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बेस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताइसा फॉर्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें आज के वीडियो में हम नन टू हॉलिगूट फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खान की जवान बॉक्ट फिक पर ताहलता मचा रही है साथ सितंबर को रिलिज हुई एकली की अमल्टिस्टार फिलिम रोग नए रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफलता के बीच हॉलिवूट की हॉरर फिलिम दर नन टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान के बीच आज सितंबर को रिलिज हुई इस फिलिम ने 11 दिन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में बहले ही इस फिल्म को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में यह फिल्म धमाल मचा रही है इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है The Nun तूट साल 2018 में रिलिज हुई The Nun का सिक्वल है 40 मिलियन डालर से भी कम बज़ट में बनी इस फिल्म ने 150 मिलियन डालर यानी 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी ज़ादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 770 करोड 50 लाकी कमाई की है जवान ने जहां 300 मिलियन डालर तक ही कमाई कर सकी है दर नन की कहानी के बारे में बात करें तो दर नन टू की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिल्म 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बेस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताइसा फॉर्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें आज के वीडियो में हम नन्टू हॉलिगूड फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खान की जवान बॉक्टाफिक पर ताहलता मचा रही है 7 सितंबर को रिलिज हुई एचली की या मल्टिस्टार फिलिम रोग नहीं रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफल्टा के बीच हॉलिवुड की हॉरर फिलिम दर नन्टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान के बीच 8 सितंबर को रिलिज हुई इस फिलिम ने 11 दिन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में भले ही इस फिल्म को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में या फिल्म धमाल मचा रही है इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है दर नन तूट साल 2018 में रिलिज हुई दर नन का सिक्वल है 40 मिलियन डॉलर से भी कम बजट में बनी इस फिल्म ने 150 मिलियन डॉलर यानी 1250 करोड रुपे का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी ज़ादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 770 करोड पचास लाक की कमाई की है दौन ने जहां 300 मिलियन डॉलर तक ही कमाई कर सकी है दर नन की कहानी के बारे में बात करें तो दर नन टू की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिल्म 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बेस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताइसा फार्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें आज के वीडियो में हम नन्टू हॉलिगूड फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खान की जवान बॉक्टाफिक पर ताहलता मचा रही है 7 सितंबर को रिलिज हुई एचली की या मल्टिस्टार फिलिम रोग नहीं रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफल्टा के बूच हॉलिवुड की हॉरर फिलिम दर नन्टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है यवान की तुफान के बीज 8 सितंबर को रिलिज हुई इस फिलिम ने 11 दिन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में भले ही इस फिल्म को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में या फिल्म धमाल मचा रही है इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है दर नन तूट साल 2018 में रिलिज हुई दर नन का सिक्वल है 40 मिलियन डॉलर से भी कम बजट में बनी इस फिल्म ने 150 मिलियन डॉलर यानी 1250 करोड रुपे का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी ज़ादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 797 करोड पचास लाग की कमाई की है 50 में जहा 300 मिलियन डॉलर तक ही कमाई कर सकी है The Nun की कहानी के बारे में बात करे तो The Nun 2 की स्टोरी लाइन की बात करे तो फिल्म 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बेस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताइसा फार्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल का सब्सक्राइब ज़रूर करें आज के वीडियो में हम नन टू हौलिगूड फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खान की जवान बॉक्टाफिक पर ताहलता मचा रही है 7 सितंबर को रिलिज हुई एटली की या मल्टिस्टार फिलिम रोज नहीं रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफल्टा के बीच हॉलीवूड की होरर फिलिम दर नन टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान की बीच 8 सितंबर को रिलिज हुई इस फिलिम ने 11 दिन में 30 करोड़ उपे की कमाई कर दी है भारत में बहले ही इस फिलिम को तीस करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में यह फिल्म धमाल मचा रही है वर्ड वाइस कलेक्शन की बात करें तो इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है दर नन तूट साल 2018 में रिलिज हुई दर नन का सिक्वल है 40 मिलियन डॉलर से भी कम बजट में बनी इस फिल्म ने 150 मिलियन डॉलर यानी 1250 करोड रुपे का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी जादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 797 करोड पचास लाग की कमाई की है ज़ान ने जहां 300 मिलियन डॉलर तक ही कमाई कर सकी है दर नन की कहानी के बारे में बात करें तो दर नन 2 की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिल्म 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बैस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताइसा फार्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें आज के वीडियो में हम नन्टू हॉलिगूड फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खान की जवान बॉक्ट फाफिक पर ताहलता मचा रही है 7 सितंबर को रिलिज हुई एटली की या मल्टिस्टार फिलिम रोग नहीं रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफलता के बीच हॉलिवूड की हॉरर फिलिम दर नन्टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान के बीच आज सितंबर को रिलिज हुई इस फिलिम ने 11 दिन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में बहले ही इस फिल्म को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में या फिल्म धमाल मचा रही है इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है The Nun तूट साल 2018 में रिलिज हुई The Nun का सिक्वल है 40 मिलियन डॉलर से भी कम बजट में बनी इस फिल्म ने 150 मिलियन डॉलर यानी 1250 करोड रुपे का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी ज़्यादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 797 करोड 50 लाग की कमाई की है 50 ने जहा 300 मिलियन डॉलर तक ही कमाई कर सकी है The Nun की कहानी के बारे में बात करें तो The Nun 2 की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिल्म 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बैस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताइसा फार्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल का सब्सक्राइब ज़रूर करें आज के वीडियो में हम नन्टू हॉलिगूड फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खान की जवान बॉक्टाफिक पर ताहल का मचा रही है 7 सितंबर को रिलिज हुई एटली की या मल्तिस्टार फिलिम रोग नहीं रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफलता के बिच् हौली वूड की हörर कर दाली है जवान की तुफ़ान के बीच आज सी त्मबर को रिलिज हुई बारत में बले ही इस फिलिम को 30 करोर का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में या फिलिम धमाल मचा रही है वर्ड वाइस कलेक्शन की बात करें तो इस फिलिम ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है दर नन तूट साल 2018 में रिलिज हुई दर नन का सिक्वल है 40 मिलियन डॉलर से भी कम बजट में बनी इस फिलिम ने 150 मिलियन डॉलर यानि 1250 करोड उपे का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी ज़ादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 797 करोड पचास लाग की कमाई की है जवान ने जहां 300 मिलिन दॉलर तक ही कमाई कर सकी है दर नन की कहानी के बारे में बात करें तो दर नन टू की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिलिम 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बैस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताइसा फार्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें आज के वीडियो में हम नन्टू हॉलिगूड फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खान की जवान बॉक्ट अफिस पर ताहलता मचा रही है 7 सितंबर को रिलिज हुई एटली की या मल्तिस्टार फिलिम रोग ने रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफलता के बीच हॉलिवूड की हॉरर फिलिम दर नन्टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान के बीच आज सितंबर को रिलिज हुई इस फिलिम ने 11 दिन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में बहले ही इस फिल्म को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में यह फिल्म धमाल मचा रही है इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है The Nun तूट साल 2018 में रिलिज हुई The Nun का सिक्वल है 40 मिलियन डालर से भी कम बजट में बनी इस फिल्म ने 150 मिलियन डालर यानी 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी ज़्यादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 797 करोड 50 लाग की कमाई की है जवान ने जहां 300 मिलियन डालर तक ही कमाई कर सकी है दर नन की कहानी के बारे में बात करें तो दर नन टू की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिल्म 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बेस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताइसा फार्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें आज के वीडियो में हम नन टू हालिगूड फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खान की जवान बॉक्टाफिक पर तहलता मचा रही है साथ सितंबर को रिलिज हुई एकली की या मल्टिस्टार फिलिम रोग नहीं रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफल्ता के बीच हालिवुड की होर्र फिलिम द नन टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान के बीच आज सितंबर को रिलिज हुई इस फिलिम ने 11 दिन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में बले ही इस फिल्म को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में यह फिल्म धमाल मचा रही है इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है The Nun तूट साल 2018 में रिलिज हुई The Nun का सिक्वल है 40 मिलियन डालर से भी कम बजट में बनी इस फिल्म ने 150 मिलियन डालर यानी 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी ज़्यादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 770 करोड 50 लाग की कमाई की है जवान ने जहा 300 मिलियन डालर तक ही कमाई कर सकी है दर नन की कहानी के बारे में बात करें तो दर नन टू की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिल्म 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बैस है जिसकी सिष्टर आईरीन टाइसा फार्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें आज के वीडियो में हम नन टू हालिगूड फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खान की जवान बॉक्टाफिक पर ताहल का मचा रही है साथ सितंबर को रिलिज हुई एकली की या मल्टिस्टार फिलिम रोग नहीं रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफल्टा के बीच हालिवुड की हॉरर फिलिम दर नन टू ने भी अच्छी कमाई कर दाली है जवान की तुफान के बीच आठ सितंबर को रिलिज हुई इस फिलिम ने 11 दिन में 30 करोण उपे की कमाई कर दी है भारत में बले ही इस फिल्म को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में या फिल्म धमाल मचा रही है इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है दर नन तूट साल 2018 में रिलिज हुई दर नन का सिक्वल है चालिस मिलियन डॉलर से भी कम बजट में बनी इस फिल्म ने 150 मिलियन डॉलर यानी 1250 करोड रुपे का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी ज़ादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 770 करोड पचास लाक की कमाई की है जवान ने जहां 300 मिलियन डॉलर तक ही कमाई कर सकी है दर नर्ण की कहानी के बारे में बात करें तो दर नर्ण 2 की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिल्म 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बैस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताइसा फार्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें आज के वीडियो में हम नन्टू हॉलिगूड फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खान की जवान बॉक्टाफिक पर ताहलता मचा रही है 7 सितंबर को रिलिज हुई एचली की या मल्टिस्टार फिलिम रोग नहीं रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफल्टा के बिच हॉलिवुड की होरर फिलिम दर नन्टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान के बिच 8 सितंबर को रिलिज हुई इस फिलिम ने 11 दिन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में बहले ही इस फिल्म को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में यह फिल्म धमाल मचा रही है इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है दर नन तूट साल 2018 में रिलिज हुई दर नन का सिक्वल है 40 मिलियन डॉलर से भी कम बज़ट में बनी इस फिल्म ने 150 मिलियन डॉलर यानी 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी ज़ादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 797 करोड 50 लाग की कमाई की है दर नन की कहानी के बारे में बात करें तो दर नन 2 की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिल्म 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बेस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताइसा फॉर्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें आज के वीडियो में हम नन 2 हॉलिगूड फिल्म के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खन की जवान बॉक्टाफिक पर ताहल का मचा रही है साथ सितंबर को रिलिज हुई एकली की या मल्टिस्टार फिल्म रोज नहीं रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफलता के बीच हॉलिवूड की हॉरर फिल्म दर नन 2 ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान के बीच आज सितंबर को रिलिज हुई इस फिल्म ने 11 दिन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में भले ही इस फिल्म को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में या फिल्म धमाल मचा रही है इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है The Nun तूट साल 2018 में रिलिज हुई The Nun का सिक्वल है 40 मिलियन डॉलर से भी कम बजट में बनी इस फिल्म ने 150 मिलियन डॉलर यानी 1250 करोड रुपे का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी ज़ादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 797 करोड पचास लाग की कमाई की है जवान ने जहां 300 मिलियन डॉलर तक ही कमाई कर सकी है The Nun की कहानी के बारे में बात करें तो The Nun 2 की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिल्म 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बेस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताइसा फार्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल का सब्सक्राइब ज़रूर करें आज के वीडियो में हम नन्टू हालिगूड फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खान की जवान बॉक्ट अफिक पर ताहल का मचा रही है 7 सितंबर को रिलिज हुई एटली की या मल्तिस्टार फिलिम रोग नहीं रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफलता के बीच हॉलिवूड की हॉरर फिलिम दर नन्टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान के बीच आज सितंबर को रिलिज हुई इस फिलिम ने 11 दिन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में बहले ही इस फिल्म को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में या फिल्म धमाल मचा रही है इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है दर नन तूट साल 2018 में रिलिज हुई दर नन का सिक्वल है 40 मिलियन डालर से भी कम बज़ट में बनी इस फिल्म ने 150 मिलियन डालर यानी 1250 करोड रुपे का कलेक्शन कर लिया है या कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी जादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 694 करोड 50 लाग की कमाई की है गवन ने जहां 300 मिलिन डॉलर तक ही कमाई कर सकी है The Nun की कहानी के बारे में बात करें तो The Nun 2 की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिलिम 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बैस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताइसा फार्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल का सब्सक्राइब ज़रूर करें आज के वीडियो में हम नन्टू हॉलिगूड फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खान की जवान बॉक्ट अफिक पर ताहलता मचा रही है 7 सितंबर को रिलिज हुई एटली की या मल्तिस्टार फिलिम रोग नहीं रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफलता के बीच हॉलिवूड की हॉरर फिलिम दर नन्टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान के बीच आज सितंबर को रिलिज हुई इस फिलिम ने 11 दिन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में बहले ही इस फिल्म को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में यह फिल्म धमाल मचा रही है इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है दर नन तूट साल 2018 में रिलिज हुई दर नन का सिक्वल है 40 मिलियन डालर से भी कम बजट में बनी इस फिल्म ने 150 मिलियन डालर यानी 1250 करोड रुपे का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी ज़्यादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 797 करोड पचास लाकी कमाई की है जवान ने जहां 300 मिलियन डालर तक ही कमाई कर सकी है दर नन की कहानी के बारे में बात करें तो दर नन टू की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिल्म 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बेस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताइसा फार्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें आज के वीडियो में हम नन टू हालिगूड फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खान की जवान बॉक्टाफिक पर तालता मचा रही है साथ सितंबर को रिलिज हुई एकली की या मल्टिस्टार फिलिम रोग ने रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफलता के बीच हॉलिवूड की होरर फिलिम दर नन टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान की बीच आग सितंबर को रिलिज हुई इस फिलिम ने 11 दिन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में बहले ही इस फिल्म को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में यह फिल्म धमाल मचा रही है इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है The Nun तूट साल 2018 में रिलिज हुई The Nun का सिक्वल है 40 मिलियन डालर से भी कम बज़ट में बनी इस फिल्म ने 150 मिलियन डालर यानी 1250 करोड रुपे का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी ज़्यादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 797 करोड 50 लाकी कमाई की है जवान ने जहा 300 मिलियन डालर तक ही कमाई कर सकी है दर नन की कहानी के बारे में बात करें तो दर नन टू की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिल्म 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बेस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताइसा फार्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें आज के वीडियो में हम नन टू हॉलिगूट फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खन की जवान बॉक्ट फिक पर ताहलता मचा रही है साथ सितंबर को रिलिज हुई एकली की या मल्टिस्टार फिलिम रोज नहीं रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफलता के बीच हॉलिवूट की हॉरर फिलिम दर नन टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान के बीच आज सितंबर को रिलिज हुई इस फिलिम ने 11 दिन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में भले ही इस फिल्म को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में या फिल्म धमाल मचा रही है इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है दर नन तूट साल 2018 में रिलिज हुई दर नन का सिक्वल है 40 मिलियन डॉलर से भी कम बजट में बनी इस फिल्म ने 150 मिलियन डॉलर यानी 1250 करोड रुपे का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी जादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 797 करोड पचास लाग की कमाई की है जवान ने जहा 300 मिलियन डॉलर तक ही कमाई कर सकी है दर नन की कहानी के बारे में बात करें तो दर नन टू की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिल्म 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बैस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताइसा फार्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें आज के वीडियो में हम नन्टू हॉलिगूड फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खान की जवान बॉक्टाफिक पर ताहलता मचा रही है 7 सितंबर को रिलिज हुई एचली की या मल्टिस्टार फिलिम रोग नहीं रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफल्टा के बीच हॉलिवूड की हॉरर फिलिम दर नन्टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान के बीच आज सितंबर को रिलिज हुई इस फिलिम ने 11 दिन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में भले ही इस फिल्म को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में या फिल्म धमाल मचा रही है इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है दर नन टूट साल 2018 में रिलिज हुई दर नन का सिक्वल है 40 मिलियन डॉलर से भी कम बजट में बनी इस फिल्म ने 120 मिलियन डॉलर यानी 1250 करोड रुपे का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी ज़ादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 797 करोड पचास लाक की कमाई की है जवान ने जहा 300 मिलियन डॉलर तक ही कमाई कर सकी है दर नन की कहानी के बारे में बात करें तो दर नन टू की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिल्म 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बेस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताइसा फार्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें आज के वीडियो में हम नन्टू हॉलिगूड फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खान की जवान बॉक्टाफिक पर ताहलता मचा रही है 7 सितंबर को रिलिज हुई एचली की या मल्टिस्टार फिलिम रोग नहीं रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफल्टा के बीच हॉलिवूड की हॉरर फिलिम दर नन्टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान के बीच 8 सितंबर को रिलिज हुई इस फिलिम ने 11 दिन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में भले ही इस फिल्म को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में या फिल्म धमाल मचा रही है इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है दर नन टूट साल 2018 में रिलिज हुई दर नन का सिक्वल है 40 मिलियन डॉलर से भी कम बजट में बनी इस फिल्म ने 150 मिलियन डॉलर यानी 1250 करोड रुपे का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी जादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 797 करोड पचास लाग की कमाई की है दौन ने जहा 300 मिलियन डॉलर तक ही कमाई कर सकी है दर नन की कहानी के बारे में बात करें तो दर नन 2 की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिल्म 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बैस है जिसकी सिष्टर आईरीन टाइसा फार्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें आज के वीडियो में हम नन्टू हॉलिगूड फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खान की जवान बॉक्टा फिस पर ताहलता मचा रही है 7 सितंबर को रिलिज हुई एटली की या मल्टिस्टार फिलिम रोग नहीं रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफलता के बीच हॉलिगूड की होरर क्लिम दन लॉन टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान के बीच आज सितंबर को रिलिज हुई इस फिलिम ने ग्यारा दीन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में बले ही इस फिल्म को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में या फिल्म धमाल मचा रही है इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है दर नन तूट साल 2018 में रिलिज हुई दर नन का सिक्वल है 40 मिलियन डॉलर से भी कम बज़ट में बनी इस फिल्म ने 150 मिलियन डॉलर यानी 1250 करोड रुपे का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी ज़ादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 797 करोड 50 लाग की कमाई की है जवान ने जहां 300 मिलियन डॉलर तक ही कमाई कर सकी है दर नन की कहानी के बारे में बात करे तो दर नन टू की स्टोरी लाइन की बात करे तो फिल्म 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बेस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताइसा फार्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल का सब्सक्राइब ज़रूर करे आज के वीडियो में हम नन्टू हालिगूड फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खान की जवान बॉक्ट अफिक पर ताहल का मचा रही है 7 सितंबर को रिलिज हुई एटली की या मल्तिस्टार फिलिम रोग नहीं रिकर्ट तोड रही है वही जवान की शाफलता के बीच हॉलिगूड की हुरर फिलिम दर नन्टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तूफान के बीच आज सितंबर को रिलिज हुई इस फिलिम ने गयारा दिन में 30 करोड उपे क कमाई कर दी है भारत में बहले ही इस फिल्म को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में या फिल्म धमाल मचा रही है इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है दर नन टूट साल 2018 में रिलिज हुई दर नन का सिक्वल है 40 मिलियन डॉलर से भी कम बजट में बनी इस फिल्म ने 150 मिलियन डॉलर यानी 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी ज़्यादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 770 करोड 50 लाग की कमाई की है दर नन की कहानी के बारे में बात करे तो दर नन 2 की स्टोरी लाइन की बात करे तो फिल्म 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बेस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताइसा फार्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल का सब्सक्राइब जरूर करें आज के वीडियो में हम नन 2 हॉलिगूड फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खान की जवान बॉक्टाफिक पर ताहलता मचा रही है 7 सितंबर को रिलिज हुई एकली की अमल्टिस्टार फिलिम रोग ने रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफलता के बीच हॉलिवूड की हॉरर फिलिम दर नन 2 ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान के बीच आक सितंबर को रिलिज हुए इस फिलिम ने ग्यारा दिन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में भले ही इस फिलिम को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में यह फिलिम धमाल मचा रही है वर्ड वाइज क्लेक्शन की बात करें तो इस फिलिम nel 1,250 करोड का कलेक्शन टूट साल 2018 में रिलीज हुई दर नन का सिक्वल है 40 मिलियन डॉलर से भी कम बजँब में बनी इस फिलिम ने 150 मिलियन डॉलर यानि 1,250 करोड रूपे का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी ज़ादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 797 करोड पचास लाग की कमाई की है जवान ने जहां 300 मिलन डॉलर तक ही कमाई कर सकी है The Nun की कहान के बारे में बात करें तो The Nun 2 की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिलिम 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहाने पर बेस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताइसा फॉर्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें आज के वीडियो में हम नन टू हॉलिगूट फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खान की जवान बॉक्ट पफिस पर तहलता मचा रही है शाथ सितंबर को रिलिज हुई एटली की या मल्टिस्कार फिलिम रोग ने रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफलता के बीच हॉलिवूट की हॉरर फिलिम दर नन टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान की बीच आग सितंबर को रिलिज हुई इस फिलिम ने 11 दिन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में भले ही इस फिलिम को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में या फिलिम धामाल मचा रही है वर्डवाइस कलेक्शन की बात करें तो इस फिल्म ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है दर नन टूट साल 2018 में रिलिज हुई दर नन का सिक्वल है 40 मिलियन डॉलर से भी कम बज़ट में बनी इस फिलिम ने 150 मिलियन डॉलर यानि 1250 करोड रुपे का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजने से भी ज़्यादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 770 करोड पचास लाग की कमाई की है यावन ने जहा 300 मिलियन डॉलर तक ही कमाई कर सकी है दर नन की कहानी के बारे में बात करें तो दर नन टू की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिलिम 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बैस है जिसकी सिष्टर आईरीन टाइसा फार्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें आज के वीडियो में हम नन टू हॉलिगूट फिलिम के कलेक्शन के बारे में बात करेंगे शारुप खांड की जवान बॉक्ट पर ताहलता मचा रही है शाथ सितंबर को रिलिज हुई एटली की या मल्टिस्कार फिलिम रोज नहीं रिकर्ट तोड रही है वही जवान की सफलता के बीच हॉलिवूट की हॉरर फिलिम दर नन टू ने भी अच्छी कमाई कर डाली है जवान की तुफान की बीच आघ सितंबर को रिलिज हुई इस फिलिम ने गैरा दिन में 30 करोड उपे की कमाई कर दी है भारत में बले ही इस फिलिम को 30 करोड का बिजनेस किया हो लेकिन दुनिया भर में या फिलिम धमाल मचा रही है वर्ड वाइस कलेक्शन की बात करें तो इस फिलिम ने 1250 करोड का कलेक्शन कर लिया है दर नन टूट साल 2018 में रिलिज हुई दर नन का सिक्वल है 40 मिलियन डॉलर से भी कम बजट में बनी इस फिलिम ने 150 मिलियन डॉलर यानि 1250 करोड रुपे का कलेक्शन कर लिया है यह कलेक्शन जवान के वर्ड वाइस बिजनेस से भी ज़ादा है जिसने अब तक दुनिया भर में 770 करोड़ पचास लाग की कमाई की है जवान ने जहां 300 मिलन डॉलर तक ही कमाई कर सकी है The Nun की कहानी के बारे में बात करें तो The Nun 2 की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिलिम 1956 में फांस में एक पुजारी की हिंसक हत्या की कहानी पर बैस है जिसकी सिष्टर आईरीन ताइसा फार्मिगा ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और फिर उसका सामना एक शक्तिशाली बुराई से होता है